पाकिस्तान की बरबरता पर पूरा देश गुस्से में हैं। पाकिस्तान की सेना गोली बारी करके आतंकियों को कवर देती रही। माचिल मुटभेड में एक आतंकी भी मारा गया। हरियाना के कुरुक्षेत्र के रहने वाले मंदीव की शहादत पर परिवार और गाउं के लोगों को गर्व है। लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ गुस्सा भी है। पाकिस्तान पहले भी भारतिय सेनिकों से बरबरता के लिए। कर चुका है। शहीद मंदीव को मिलाकर हाल के दिनों में कुरुक्षेत्र के दो सैनिक शहादत दे चुके हैं। इससे पहले बिएसेफ के सुचीन कुमार 24 सक्टुबर को शहीद हुए। कुफ़ड़ा के माचल सेक्टर में बिएसेफ जवान नितिन सुभाश कोली एक हादिसे के दौरान शहीद हो गया। 28 साल के नितिन सुभाश कोली लंबी दूरी तक मार करने वाले हत्यार को अपरेट कर रहे थे। लेकिन हादसा हो गया और वही पर धमाका हो गया। नितिन के कंधे में चोटाई इलाज के दौरान रात साड़े ग्यारा बजे उनका निधन हो गया। शहीद नितिन सुभाश कोली महराश्टर में सांगली के रहने वाले थे। शहीद नितिन सुभाश 2008 में B.S.F. में शामिल हुए थे। शहीद नितिन के दो बेटे हैं एक चार साल का है और दूसरा दो साल का। पिछले एक हफ़ते में पाकिस्तानी गोली बारी और घुसपैट रोपने के दोरान छह जवान शहीद हो चुके हैं। पाकिस्तानी आद सुभा बियार इस पुरा सेक्टर में सीस फायर का उलंखन किया। पाकिस्तान की गोली बारी में शहीद जवान जितेंदर सिंग और आतंकियों के हमले में शहीद संदीप रावत का आज अंतिंसन्स कार किया गया। दो जाबाज सपूतों को आखरी सलामी किये तस्वीरे विहार के रक्सॉल और उत्राखण के दहरादून की हैं। बी-स-फ के जवान जितेंदर कुमार का पार्तिफ शरीर जब उनके घर पहुँचा तो लोगों की भारी भीड उम्रे और जितेंदर कुमार अमर रहे के नारे लगे। आखरी आत्रा के दौरान बी-स-फ के उनके साथी भावुख हो गए। जितेंदर के बेटे ने शहीद पिता को सैल्यूट किया। वहीं दहरादून में सेना के जवान संदीब सिंग रावत के आखरी आत्रा के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगे। संदीब के परिवार का रो रोकर बुरा हाल है। पाकिस्तान के लिए जासूसी के आरोपे समरवादी पार्टी के राजसभा सांसद मुनवर सलीम के पी ए को गरिफतार किया गया है। करीब साल भर पहले उन्हें अपने हनावकरी पे रखा था और रखने से पहले महमूद अख्तर ने दिलीपुलिस की पूच्टाश में माना कि वो भारत को दहलाने की साजिश रच रहा था। इस पूच्टाश में जासूस महमूद अख्तर ने भारत में अपने कॉंटेक्स और हैंडलर के नाम बताए। 26 अक्टूबर को महमूद अख्तर को दिलीपुलिस ने गोवनिये दस्तावेजों के साथ पकड़ा था। राजनाइक होनी की वज़े से महमूद को गिरफतार नहीं किया गया लेकिन उसे देश छोड़ने को कहा गया। पाकिस्तान के लिए जासुसी के आरोप में राजिस्तान के नागौर से दो और जोदपूर से एक आरोपी को पकड़ा गया है। सीमा पर पाकिस्तान के साथ बढ़ते तनाव के बीच नेवी अगले हफ़ते से पश्चिम लहर नाम से युद्ध अभ्यास करें। तैयारी सेना के तीनों अंगों के ऑपरेशनल फोकस पर है। सूत्रों के मताबिक पाकिस्तान आमी चीफ राहिल शरीफ रिटायर होने से पहले भारत के खिलाफ बड़ी कारवाई की फिराक में है। नमंबर में रिटायर हो रहे राहिल शरीफ पाकिस्तानी सेना की बॉर्डर आक्शन टीम के जरीए भारत के खलाफ कारवाई की साजिश रच रहे हैं। सूत्रों के मताबिक राहिल शरीफ एक्स्टेंशन लेने के लिए बॉर्डर परतनाव को बनाए रखना चाहते हैं। इस्तामवाद में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के समर्थक सड़कों पर उतरें। नवाज शरीफ के खिलाफ उन्होंने जोरदार नारे बाजी की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नेता और पूर्फ क्रिकेटर इमरान खान ने आरोप लगाया है कि उन्हें घर से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है इमरान ने समर्थों से दो नवंबर की रैली के लिए तैयार रहने के अभील की रावल बिंडी में इमरान समर्थों पुलिस के बीज जोरदार जड़ब भी हुई नवाज शरीफ के स्टीफे की मांग को लेगा इमरान खान दो नवंबर को इसलामबाद में रैली करने वाले हैं इमरान खान ने नवाज शरीफ पर प्रष्टाचार में शामिल होने का आरोप लगा कर उनका इस्तीफा मांगा है पाकिस्तान सरकार ने इमरान खान की रैली पर पाबंदी लगा रखी है मानजारा के नवाज शरीफ अपने खिलाब विरूत को देखते हुए भारत के साथ तनाव बढ़ा कर लोगों का ध्यान बाटना चाहते हैं कश्मीर घाटी में बंद के खिलाफ आज लोग सडकों पर उत्रे अलगावादियों के खिलाफ लोगों ने शुनगर में प्रदर्शन किया लोगों ने कहा कि बंद की वजह से उनके बच्चों का भविश्च बरबाद हो रहा है लोग सबसे ज्यादा नाराज अलगावादी नेता सेज अली शाह गिलानी से हैं जिनके खुद की पोती तो पढ़ाई कर रही है लेकिन बंद की अपील करके उन्होंने दूसरों के बच्चों की पढ़ाई लिखाई ठप कर दी है अलगावादियों के डर की वजह से प्रदर्शन कारियों ने अपना अपना चेहरा ढख रखा था आट जिलाई को हिजबल मुजाहिदीन के आतंकी बुरहान वानी के अंकाउंटर के बाद से कश्मीर घाटी बंद है स्कूल कॉलिश तो बंद है ही, लोगों को अस्पताल जाने से भी रोका जाता है शुनगर के दिल्ली पबलिक स्कूल में बंद के बावजूत परिक्षाई है, भारी सुरकषा के बीच बच्चों ने इमतिहां दिया दिल्ली पब्लिक स्कूल में अलगावादी नेता सयद अलिशाह गिलानी की पोती पड़ती है बंद के खिलाफ पिछले कुछ हाफ़तों से कश्मीर घाटी के बच्चे भी प्रदर्शन कर रहे हैं उन्होंने मुक्यमंत्री महभूबा मुफ्ती से भी मुलाकात की थी सुप्रिम कोर्ट के आदेश के बाद रौकी आदब ने गया डिस्ट्रिक कोर्ट में सरेंडर किया रौकी के साथ उसकी मा और जेडियू की निलंबित, मलसी, मनोर्मा देवी भी थी सरेंडर के बाद अदालत ने रौकी को जेल भेज़ दिया इससे पहले कल सुप्रिम कोर्ट से जमानत रध होने के बाद रौकी लापता हो गया था साथ माई को गया के कारोबारी के वेटे आदित्य सचदेवा की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी इस वारदात के वक्त आदित्य अपने दोस्तों के साथ वर्दे पार्टी में शामिल होकर लौट रहे थे आरोब है कि रौकी ने अपनी कार ओवर टेक होने की वज़े से आदित्य की हत्या की थी 19 अक्टूबर को पटना हाई कोट ने रौकी को जमानत पर रहा करने का आदेश दिया हाई कोट के फैसले के खलाफ राज्य सरकार ने सुप्रिम कोट में अपील की रौकी के पिता और कुख्याद बदमाश बिंदी आदव ने आज गया कोट में पुलिस वालों के साथ बदसलूकी की इस मामले में बिंदी के खलाफ केस तच किया गया है भारती हाउकी टीम ने एशिन चैंपियन्स ट्रॉफी के फार्नल में जगह बना ली है दक्षन कोरिया और भारत के बीच साथ मिनिट तक के खेल में बराबरी की टककर थी भारत के लिए तलविंदर सिंग ने पंधरवें और रमंदीप सिंग ने 55 मिनिट में गोल दागी लेकिन दक्षन कोरिया ने भी किसवें और 53 मिनिट में गोल करके फाइनल में पहुँशने की उम्मीदों को बरकरा दखा फुल टाइम तक दोनों टीमें दो-दो की बराबरी पर रही फैसला पैनल्टी शूट आउट से हुआ भारत ने 5-4 से शूट आउट जीता गोल की पर श्रिजेश ने साउट कोरिया का आखरी वार रोख कर भारत को जीत दिला दी भारत ने तीसरी बार एशिन चेंपियन्स ट्रॉफी के फाइनल में जगा बनाई है भारत ने टूर्नमेंट के लीग मुकाबले में पाकिस्तान को 3-2 से और चीन पर 9-0 से जीत दर्च की थी लीग मुकाबले में दक्षेंट कोरिया के खिलाफ मैच एक-एक से ड्रॉ रहा था पाइनल में भारत की टक्कर पाकिस्तान और मलेशिया की बीच के लिए जा रहा है मुकाबले के विजएता से भूग